हमश्कार मैं हूँ आपके साथ अग्रम जादों और आप देख रहे हैं जीवेन 24 न्यूज इंतजार करना पड़ा शहीद का परिवार किसी कारेंवर्ष अनावरन स्थल नहीं पहुँचे थे सूशना पाकर बहरा गोड़ा के विधायक समीर महंती शहीद के घर गए और परिवार से बात कर समझाने का काफी प्रयास किया वे नहीं माने बाद में जला प्रशासन की ओर से मनाने का प्रयास शुरू किया गया जहां कुछ लिखित आश्वासन के बाद शहीद का परिवार मान गया और कायरकम स्थर पहुँचकर मंत्री चमपई सोरिन के साथ शहीद गनेश हाथसा की प्रतिमा का अनावरन किया गया जिसके बाद मंत्री चमपई सोरिन शहीद के घर जाकर परिवार के लोगों से वारता की और पार का उदगाटन किया वहीं इस संधर्ब में मंत्री ने कहा कि राजसरकार शहीदों का अपमान नहीं होने देंगे जहां हम शहीद परिवार के साथ खड़े हैं वहीं विवस्था में चूक के कारणा ऐसे इस्तिती उत्पन हुई के परिवार के लोगों नाराज नजर आ रही थे मगर स्थिती अप सामाने हो गई है चो नाराजगी थी उसे दूर कर दिया गया है चमपई सोरेन मंत्री जहारकन सरकार जी बिन टोनी फोर नियूस के लिए जमशेद पूर से मनमन पांडे की रिपोर्ट फिर साहीद गने सस्दा मुर्थी आनावरर के दीन में ये जवान भारत मस को रच्छा करने के लिए लोग बोडार में रहते हैं और इस देश को बचाने के लिए भीर साहीदों के बहुत बड़ा बलिदान होता है बहुत बड़ा सोज़ाएं जो आज उसी जगा में साहीद हुआ है जहां बोडार है जो भारत अर्दूसरा देश के बोडार में रहते हैं कि देश बचाने के लिए अपना आफ़ती है इसलिए हम सब सहीद के पत्ति हम लोग परनाम करते हैं जो देश का सुरजच्छा के लिए अपना बलिदान दो उसका साथ साथ जो राई सरकार का या देश के अंदर सरकार का भी कुछ दाइट तो होता है राई सरकार का दाइट तो है उस परिवार को सम्मान देना आई राई सरकार का या इन सहीदों को परिवार को सम्मान देने का भी सुरूप है पांच एकर जमीन भी इस परिवार के लिए अपना बंदबस्ति का दिया पहले भी राज के जुवा मुख्व मंत्री ने अपना बसना किया है हम इनको पड़ोड़ पांफिले जमीन देंगी रोड को किनारे में वो देच मुख्वा हरी सुमेवी राज के मुख्व मंत्री